उत्तर पश्चिम और मध्य भारत में मंगलवार तक होगी बारिश, पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी संभव। आज से शुरू होने जा रहा संसद का शीतकालीन सत्र 23 दिसंबर तक रहेगा जारी। दिल्ली एनसीआर में प्रदूषण को लेकर आज सुनवाई होगी। एससी ने केंद्र और राज्यों से कहा था बनाए ठोस योजना। कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के खिलाफ एसओपी जारी, विदेश से लौटने वाले यात्रियों को हो रहेगी खास नजर। वरिष्ठ विवेक जौहरी के सीबीएसई का अध्यक्ष नियुक्त किया गया। नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ में श्वेता गर्ग और आप देख रहे हैं Prime tv. आइए नजर डालते हैं कुछ खास खबरों पर। दक्षिण अफ्रीका में मिले कोरोना वायरस के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के सामने आने के बाद देश में अलर्ट जारी किया गया। उत्तर प्रदेश में सरकार पीएम की अहम बैठक के बाद अलर्ट मोड पर काम कर रही है। प्रदेश में इस नए वेरिएंट को लेकर सभी जिलों में विदेश से आने वाले की पड़ताल के निर्देश दिए गए। कोरोना वायरस के डेल्टा वेरिएंट से भी ज्यादा खतरनाक बताए जाने वाले इस नए वेरिएंट ओमिक्रॉन को लेकर योगी सरकार सतर्क है। उत्तर प्रदेश सरकार के अलग जारी करने के बाद स्वास्थ्य विभाग ने एयरपोर्ट पर सख्ती बढ़ा दी है, जिसके चलते यात्रियों की एयरपोर्ट पर निःशुल्क आरटीपीसीआर की जांच की जाएगी। कोरोना के नए वेरिएंट को लेकर अलर्ट जारी किया है। सीएम योगी ने दिए हैं कई निर्देश। जहाँ दक्षिण अफ्रीका में मिले हैं कोरोना वायरस के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के सामने आने के बाद देश में अलर्ट जारी किया गया है, जिसमें उत्तर प्रदेश में प्रदेश सरकार पीएम की अहम बैठक के बाद अलर्ट मोड पर काम कर रही है। प्रदेश में इस नए वेरिएंट को लेकर सभी जिलों में विदेश से आने वालों की पड़ताल के निर्देश दिए गए हैं। कोरोना वायरस के डेल्टा वेरिएंट से भी ज्यादा खतरनाक बताए जाने वाले इस नए वेरिएंट ओमिक्रॉन को लेकर योगी सरकार सतर्क है। उत्तर प्रदेश सरकार के अलर्ट जारी करने के बाद स्वास्थ्य विभाग ने एयरपोर्ट पर सख्ती बढ़ा दी है, जिसके चलते यात्रियों के एयरपोर्ट पर निःशुल्क आरटीपीसीआर की जांच की जाएगी।
वाराणसी में मासूम बच्ची से रेप का मामला सामने आया है, जहां परिजनों का आरोप है कि पड़ोस के एक युवक ने चॉकलेट दिलाने के बहाने से उसे अपने घर ले गया और फिर रेप किया। बच्ची जब रोने चिल्लाने लगी तो उसका मुंह दबा दिया गया और मारने की धमकी दी गई। इस घटना के बाद आरोपी फरार है और पुलिस ने बच्ची के परिजनों की तहरीर पर केस दर्ज कर लिया है। खबर वाराणसी से है, जहां मासूम बच्ची के साथ हुआ है दुष्कर्म, जहां एक पड़ोस के युवक ने पर आरोप लगाया गया है। आपको बता दें कि वाराणसी में मासूम बच्ची का रेप का मामला सामने आया है, जहां परिजनों का आरोप है कि पड़ोस का एक युवक चॉकलेट दिलाने के बहाने से उसे अपने घर ले गया और फिर रेप किया। बच्ची जब रोने चिल्लाने लगी तब उसका मुंह दबा दिया गया और मारने की धमकी दी गई। इस घटना के बाद से आरोपी फरार है और पुलिस ने बच्ची के परिजनों की तहरीर पर केस दर्ज कर लिया है। यूपी टेट का पेपर लीक होने से की सूचना के बाद परीक्षा निरस्त होने पर कई जगह अभ्यर्थियों ने हंगामा किया। पेपर पहली पाली में ही शुरू होने के कुछ देर बाद ही स्थगित कर दिया गया था। इसकी सूचना जैसे ही परीक्षा केंद्र को मिली, वहीं पर आधा घंटे बाद और कहीं पर 45 मिनट बाद तो कहीं एक घंटे बाद परीक्षार्थियों के बीच परीक्षा से उठाया गया और ओएमआर शीट आदि ले ली गई। इससे नाराज परीक्षार्थियों ने कई केंद्रों पर हंगामा किया और सरकार के खिलाफ नारेबाजी करते हुए लौटे। राजधानी के निन्यानवे केंद्रों पर परीक्षा आयोजित हो रही थी, जहां पहली पाली की परीक्षा शुरू होने के थोड़ी देर बाद ही पेपर लीक होने की जानकारी मिली। जैसे ही केंद्र व्यवस्थापकों ने परीक्षा निरस्त करने के निर्देश मिले, उन्हें दरवाजे बंद कराकर ओएमआर शीट आदि जमा करवा ली गई ताकि इसे लेकर कोई जा ना सके। और कुछ केंद्र के परीक्षार्थियों का आरोप है कि उनसे कॉपियां भी छीन ली गई। यूपी टेट का पर्चा लीक होने से मचा है कोहराम, जहां तमाम स्टूडेंट इस बात को लेकर काफी परेशान हैं, जिन्होंने विरोध प्रदर्शन भी किया है। अभ्यर्थियों ने काफी जगह पे हंगामा किया है। आ, ये भी बताया जा रहा है कि जैसे ही परीक्षा शुरू हुई तो कुछ जगह पे आधे घंटे बाद, तो कुछ जगह पर 45 मिनट, तो कहीं पर एक घंटे बाद परीक्षा को बीच में ही उठाया गया और ओएमआर शीट आदि ले ली गई। इससे नाराज परीक्षार्थियों ने कई केंद्रों पर हंगामा किया और सरकार के खिलाफ नारेबाजी की भी, भी की गई। राजधानी में निन्यानवे केंद्रों पर परीक्षा आयोजित हो रही थी, जिसके चलते पहली पाली की परीक्षा शुरू होने के थोड़ी देर बाद ही पेपर लीक होने की जानकारी मिली, जिसके चलते केंद्र व्यवस्थापकों ने परीक्षा निरस्त करने के निर्देश मिले। उन्हें दरवाजे बंद कराकर ओएमआर शीट आदि भी जमा करवा ली गई ताकि इसे लेकर कोई जा न सके। कुछ केंद्र के परीक्षार्थियों का आरोप है कि उनसे कॉपियां तक छीन ली गईं।
अपर मुख्य सचिव गृह अवनीश अवस्थी हमीरपुर पहुँचे, जहाँ उन्होंने रात तहसील के जखेड़ी गाँव के साथ बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे का निरीक्षण किया। साथ ही एक्सप्रेसवे से जुड़े सभी अधिकारियों और इंजीनियरों से बैठक के दौरान समय से काम पूरा करने का निर्देश दिया। इस दौरान डीएम डॉक्टर चंद्रभूषण त्रिपाठी, एसपी कमलेश दीक्षित भी मौजूद रहे, जबकि आज योगी आदित्यनाथ बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे का रिव्यू करेंगे। खबर हमीरपुर से है, जहाँ अवनीश अवस्थी पहुँचे हैं, निरीक्षण पर पहुँचे हैं अपर मुख्य सचिव अवनीश अवस्थी, जहाँ एक्सप्रेसवे से जुड़े सभी अधिकारी और इंजीनियरों से बैठक के दौरान समय से काम पूरा करने का उन्होंने निर्देश दिया है और इस दौरान डीएम डॉक्टर चंद्रभूषण त्रिपाठी और एसपी कमलेश दीक्षित भी मौजूद रहे, जबकि आज योगी आदित्यनाथ बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे का रिव्यू भी करेंगे। कानपुर चकेरी जाजमऊ के वाजिदपुर कुबा मस्जिद के सामने भीषण आग लग गई, जहाँ आग लगने से कानपुर नमामि गंगे के सरकारी प्लास्टिक के पाइप जलकर खाक हो गए, जबकि दो बिजली के खंभे और हाईटेंशन तार की चपेट में आ गए। वहीं सूचना मिलने पर चकेरी पुलिस और दमकल की दो गाड़ियाँ पहुँची, जो करीब 40 मिनट बाद पहुँची। खबर कानपुर से है, जहाँ वाजिदपुरा कस्बा में मस्जिद पे अचानक से आग लग गई। जहाँ वाजिदपुरा का मस्जिद के सामने लगी है आग, जिसकी चपेट में आए हैं बिजली के खंभे। आग लगने से कानपुर नमामि गंगे के सरकारी प्लास्टिक के पाइप जलकर खाक हो गए, जबकि दो बिजली के खंभे और हाई टेंशन तार की चपेट में आ गए। वहीं सूचना मिलने पर चकेरी पुलिस और दमकल की दो गाड़ियाँ करीब 40 मिनट बाद पहुँची हैं। सहारनपुर के थाना नानौता के क्षेत्र में गोली मारने का मामला सामने आया है, जहाँ सीमेंट व्यापारी अभिषेक को अज्ञात बदमाशों ने गोली मार दी। बता दें कि परिजनों ने व्यक्ति को मेडीग्राम हॉस्पिटल में भर्ती कराया, जहाँ घायल का इलाज चल रहा है और सूचना मिलने पर मौके पर पहुँची पुलिस आनन फानन में बदमाशों की तलाश में जुट गई है। परिजनों के अनुसार 10 से अधिक अज्ञात बदमाशों ने व्यापारी के ऊपर दुकान से हमला कर दिया। खबर सहारनपुर से है, जहाँ सीमेंट व्यापारी को अज्ञात बदमाशों ने गोली मारी है, जहाँ सभी बदमाश मौके से फरार हो गए हैं। आपको बता दें कि परिजनों ने व्यक्ति को मेडीग्राम हॉस्पिटल में भर्ती कराया है, जहाँ घायल का इलाज चल रहा है। सूचना मिलने पर मौके पर पहुँची पुलिस आनन फानन में बदमाशों की तलाश में जुट गई है, जहाँ परिजनों के अनुसार 10 से अधिक अज्ञात बदमाशों ने व्यापारी के ऊपर दुकान में हमला किया था।
फर्रुखाबाद के फतेहगढ़ कोतवाली के मोहल्ला नवदिया पहुंची, जहां पूर्व केंद्रीय मंत्री सलमान खुर्शीद की पत्नी लुइस खुर्शीद इस दौरान अयोध्या पर लिखी गई विवादित के किताब का सवाल पर अपने पति और पूर्व केंद्रीय मंत्री सलमान खुर्शीद का बचाव करती नजर आई लुइस खुर्शीद। किताब के मामले पर उन्होंने कहा कि पटियाला कोर्ट और दिल्ली हाई कोर्ट ने कोई कार्रवाई नहीं की है। अगर किताब में कुछ गलत लिखा है होता तो हाई कोर्ट उनको सजा देता। खबर फर्रुखाबाद से है, जहां सलमान खुर्शीद के बचाव में उतरी हैं लुई खुर्शीद, जो पूर्व केंद्रीय मंत्री की पत्नी है लुई खुर्शीद। फर्रुखाबाद के फतेहगढ़ कोतवाली के मोहल्ला नवदिया पहुंची हैं, जो पूर्व केंद्रीय मंत्री सलमान खुर्शीद की पत्नी है लुइस खुर्शीद। इस दौरान अयोध्या पर लिखी गई विवादित किताब के सवाल पर अपने पति और पूर्व केंद्रीय मंत्री सलमान खुर्शीद के बचाव करती नजर आई हैं। जो किताब के मामले पर उन्होंने कहा कि पटियाला कोर्ट और दिल्ली हाई कोर्ट ने कोई कार्रवाई नहीं की है। अगर किताब में कुछ गलत लिखा होता तो हाई कोर्ट उनको सजा जरूर देता। खास खबरों में बस अभी इतना ही और अधिक खबरों के लिए देखते रहिए Prime tv. नमस्कार।